चलिए सेटअप करते हैं एनहेंस्ड कन्वर्जन। सबसे पहले हम हमारे डैशबोर्ड पे टूल्स की बटन दबाएंगे, उसके बाद कन्वर्जन की बटन दबाएंगे। इसके बाद आपके पास यहाँ कन्वर्जन्स मिलेंगे, इसमें जिसका भी आपको एनहेंस्ड कन्वर्जन सेटअप करना है उस पर हम क्लिक करेंगे। दोस्तों एनहेंस्ड कन्वर्जन सेटअप करने के लिए आपके पास पहले से ही कन्वर्जन सेटअप किया हुआ होना चाहिए। तो हमारा यहाँ पे कन्वर्जन सेटअप है, इसमें हम जिसका भी सेटअप करना है एनहेंस्ड कन्वर्जन उस पर हम क्लिक करेंगे। और क्लिक करके दोस्तों आप यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एनहेंस्ड कन्वर्जन, हम इस पर टिक करेंगे। इसको ड्रॉप डाउन करने के बाद यहाँ पे एक टर्न ऑन की बटन आती है, इस टर्न ऑन की बटन पे हम टिक करेंगे। टिक करने के बाद दोस्तों ये आपसे तीन दो ऑप्शन पूछता है, Google tag, Google tag manager या तो फिर ए पी आई। तो दोस्तों हम Google Tag Manager की हेल्प से ये सारा काम करेंगे, जो कि सबसे आसान और बेस्ट तरीका होता है। तो हम यहाँ पे टिक करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट की बटन दबाएंगे। अब ये आपसे बोल रहा है कि आप अपने website का यूआरएल यहाँ पे डालो ताकि वो चेक करेगा। तो हम यूआरएल डाल के यहाँ पे चेक यूआरएल की बटन दबाएंगे। दोस्तों इसके बाद इसने पता लगा लिया कि कौन कौन सा टैग हमारी website पर डला हुआ है, गूगल टैग या Google Tag Manager. तो हम Google Tag Manager को चूज़ करेंगे और फिर से हम नेक्स्ट की बटन दबाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सारा काम खत्म हो जाता है, आप यहाँ पे सेव की बटन दबा देंगे। अब आपको जाना है अपने Tag Manager के अंदर। तो दोस्तों हम हमारे Tag Manager के अंदर आ गए। यहाँ पे आपको वो वाले टैग को सिलेक्ट करना है जो Google Ads का conversion tracking जहाँ पे आपने सेटअप किया था। तो हम Google Ads का conversion tracking वाले टैग पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम इसमें एडिट के लिए ये पेंसिल की बटन दबाएंगे। इसमें सब कुछ सेटअप है, इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको इंक्लूड यूजर प्रोवाइडेड डेटा, इस पर हम टिक करेंगे। यहाँ पे आपको एक ड्रॉप डाउन में सिलेक्ट करना है न्यू वेरिएबल। न्यू वेरिएबल को चूज़ करने के बाद आपको इस पेज पे आएंगे। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है एक ऑटोमेटिक कलेक्शन। इस ऑटोमेटिक कलेक्शन को हम टिक करेंगे और यहाँ पे हम सेव की बटन दबा देंगे। और यहाँ पे जो भी आ रहा है user data provided data to, इसको एज it is हम सेव कर देंगे। उसके बाद इसको भी हम सेव कर देंगे। इसके बाद हम इसको सबमिट कर देंगे और पब्लिश कर देंगे। दोस्तों बस इतना सा ही काम था। इसके बाद आपका enhanced Google ads conversion setup हो चुका है। अगर आपको कोई भी डाउट या दिक्कत है या अगर आपको कोई सर्विसेज चाहिए e-commerce या एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड, तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।